Welcome back viewers, आज हम बनाने वाले हैं Kopra pattice. तो आइए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैंने लिए हुए दो मीडियम साइज़ आलू जो उबले हैं और मैश किए हैं। इसमें इसके साथ हम डालेंगे एक चम्मच अदरक और मिर्ची का पेस्ट और एक चम्मच ज़ीरा। ये डाल रही हूँ एक चम्मच अरारोट। आप चाहे तो फलारी आटा या राजगिरे का आटा भी बाइंडिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम डालेंगे एक चम्मच भुने हुए मूंगफली का पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे नमक। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये हम कवर बना रहे हैं तो ये हमारा पैटिस का कवर बनकर रेडी हो चुका है। फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। इसमें डालें आधा कप फ्रेशली कद्दूकस किया हुआ नारियल। अब हम लेंगे तीन मिर्चें, एक चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ, आधा कप हरा धनिया, एक चम्मच नींबू का रस। अब हम इस सारे मिक्सचर को बिना पानी डाले इस तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। नमक डालना भूल गई हूँ तो नमक ये स्टेज पे ऐड करूँगी तो ये हमारा फिलिंग बन के रेडी हो चुका है। अब हम पैटिस की तैयारी कर लेते हैं। कवर को इस तरीके से कप का शेप दे देंगे, फिलिंग को भर लेंगे, बंद करेंगे, एक राउंड रफ शेप दे देंगे और इसको कोटिंग अभी हम अरारोट की करेंगे। ये स्टेज पे आप राजगिरे का आटा या फलारी आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोटिंग इस तरीके से क्रैक ना हो, परफेक्ट शेप आप दे दें। अब हम धीमी आंच पे पैटिस को तल लेंगे। आप चाहे तो नॉन स्टिक पे भी कम तेल में फ्राई कर सकते हैं। तो आप भी ज़रूर।